नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। आज है तीन नवंबर 2023। देश भर में मानसून की लगभग विदाई हो चुकी है। इसके बावजूद अभी भी कई राज्यों में बारिश का एक नया दौर आने वाला है। अगले चार दिनों तक देश के कई राज्यों में भारी बारिश की संभावना है। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी ने गुरुवार को देश के कई राज्यों में अगले चार दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग की माने तो आगामी चार दिनों में दक्षिण भारत के तमिलनाडु, केरल और साउथ इंटीरियर कर्नाटक में सबसे अधिक बारिश होने की संभावना है। इन राज्यों में तीन से छह नवंबर तक भारी बारिश हो सकती है। आईएमडी के अनुसार दक्षिण भारत में मानसून की वापसी के बाद भी एक नया दौर शुरू होने वाला है। इस दौर में दक्षिण भारत के इन राज्यों में भारी बारिश के साथ साथ बिजली गिरने और तूफान आने की भी संभावना है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में दो और तीन नवंबर को बारिश और बर्फबारी हो सकती है। इसके अलावा तीन नवंबर को उत्तराखंड में भी बारिश और बर्फबारी की संभावना है। दिल्ली एनसीआर में गुरुवार को हवा की गुणवत्ता का स्तर गंभीर श्रेणी में पहुँच गया। वैज्ञानिकों ने अगले दो सप्ताह के दौरान दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण का स्तर बढ़ने की चेतावनी दी है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो अंडमान और निकोबार द्वीप, केरल, तमिलनाडु में भारी बारिश दर्ज की गई है। वहीं तमिलनाडु, पुडुचेरी, कराईकल, केरल, माहे में दो से छह नवंबर, साउथ इंटीरियर कर्नाटक में तीन से पाँच नवंबर को तेज बारिश दर्ज की जाएगी। आईएमडी के मुताबिक दिल्ली एनसीआर के इलाकों में छह नवंबर से सुबह के समय अधिक धुंध छाएगी। इस दौरान न्यूनतम तापमान 14 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच सकता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में अभी ठंड आने में थोड़ा समय लगेगा। हालाँकि सुबह और शाम के समय लोगों को सर्दी का एहसास हो रहा। दक्षिण भारत में बारिश का एक नया दौर आने वाला है, जहाँ चार दिनों तक भारी बारिश होगी। मौसम विभाग ने गुरुवार को अपडेट दिया है कि तमिलनाडु, केरल, माहे, साउथ इंटीरियर कर्नाटक के इलाकों में तीन से छह नवंबर तक भारी बरसात देखने को मिलेगी। हालाँकि अन्य इलाकों में अगले पाँच दिनों तक मौसम में कोई बड़ा बदलाव नहीं आएगा। दिल्ली एनसीआर में वायु गुणवत्ता गंभीर स्तर पर पहुँची। दिल्ली के कई हिस्सों में गुरुवार को हवा की गुणवत्ता का स्तर गंभीर श्रेणी में पहुँच गया और शहर में लगातार तीसरे दिन भी धुंध छाई रही। पराली जलाने के मामलों में बढ़ोतरी और प्रतिकूल मौसम के बीच वैज्ञानिकों ने अगले दो सप्ताह के दौरान दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में प्रदूषण का स्तर बढ़ने की चेतावनी दी है। ये चिंताजनक इसीलिए है क्योंकि कई इलाकों में वायु गुणवत्ता सूचकांक पहले ही 400 से अधिक है। स्वास्थ्य क्षेत्र से जुड़े विशेषज्ञों का कहना है कि इससे बच्चों और बुजुर्गों में अस्थमा तथा फेफड़ों से संबंधित समस्याएँ बढ़ सकती हैं। सुबह दस बजे शहर का वायु गुणवत्ता सूचकांक एक्यूआई तीन सौ इक्यावन दर्ज किया गया। बुधवार को 24 घंटे का औसत एक्यूआई तीन सौ चौंसठ, मंगलवार को तीन सौ उनसठ, सोमवार को तीन सौ सैंतालीस, रविवार को तीन सौ पच्चीस, शनिवार को तीन सौ चार और शुक्रवार को दो सौ इकसठ था। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि जयपुर में तीन पाँच नवंबर तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। सूरज और बादल आपस में आँख मिचौली खेलेंगे। ऐसी संभावना है कि लोकल मौसम के बदलाव से जयपुर और आसपास में बूंदाबांदी हो सकती है। वैसे आज जयपुर का अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस है और न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है।